राम राम किसान भाइयों, मैं संदीप दलाल आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel kisan Help में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं अगेती लौकी की नर्सरी घर पर ही हम कैसे तैयार करें। दोस्तों, वैसे तो जो भी लगभग सब्जी वर्गीय फसलें हैं उन सभी की नर्सरी किसान भाई खुद से घर पर तैयार कर सकते हैं। किसान भाई, अगर आप सब्जी की खेती कर रहे हो या करना चाहते हो, इसका सबसे अच्छा तरीका है आप अगेती खेती करिए, क्योंकि सब्जी की अगेती फसल लगाने का सबसे अच्छा फायदा ये रहता है, हमारी फसल सबसे पहले तैयार होकर अगेती मंडी में पहुंचती है और तो वहां पर हमें अच्छे भाव भी मिलते हैं। तो मैं आज आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ, अगेती लौकी की खेती करना चाहते हो तो घर पर ही नर्सरी को कैसे तैयार करना है। किसान भाई, अगर आप अगेती खेती की नर्सरी तैयार करना चाहते हो तो उसके लिए सबसे पहले आपको अच्छी वैरायटी का चयन करना है। ये जो नर्सरी मैं जो तैयार कर रहा हूँ ये एक हाइब्रिड वैरायटी है, ये महिको कंपनी का माहीवर्ड सीड्स है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको क्या तैयारी करनी है, सबसे पहले तो आपके पास आप इसको प्लास्टिक के जो गिलास आते हैं, गिलास में अपनी नर्सरी को तैयार कर सकते हो। अगर आप छत पर इसकी खेती करना चाहते हो, आपके पास गमले होने चाहिए या ग्रो बैग में इसकी खेती कर सकते हो। अगर आप नर्सरी तैयार कर रहे हो तो आपको नर्सरी ट्रे ले लेनी है, या छोटे-छोटे जो प्लास्टिक के गिलास आते हैं आपको वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, इनमें भी आप आसानी से तैयार कर सकते हो। तो सबसे पहले हमारे को लेनी है मिट्टी, और मिट्टी के साथ हमारे को लेना है देसी गोबर का खाद। दो हिस्से मिट्टी और एक हिस्सा गोबर का खाद, ये दोनों को लेना है और इनको अच्छी तरह से मिला लेना है। उसके बाद आप नर्सरी ट्रे में इनको भर लीजिए। अगर आप ग्रो बैग में ही सीधा लगाना चाहते हो या गमलों में लगाना चाहते हो तो ग्रो बैग या गमलों में ही खाद और मिट्टी को मिला के अच्छी तरह से इनको भर लीजिए। उसके बाद आपको लेना है लौकी का बीज। अगर दोस्तों आप लौकी के बीज को पहले लगाने से पहले 12 घंटे के लिए अगर पानी में भिगो देते हो, उससे ये फायदा होता है कि हमारा जो है लौकी का बीज जो है जल्दी जर्मिनेट होता है। तो आपको पहले बीज को 12 घंटे के लिए पानी में भिगो देना है। उसके बाद आपको गिलास में, नर्सरी ट्रे में या फिर ग्रो बैग में या गमलों में आपको उसको लगा देना है, क्योंकि बीज को 12 घंटे भिगोने के बाद क्या है कि ये जल्दी जर्मिनेट होता है। अगर आप बीज को भिगोते नहीं हो, सीधा लगा देते हो मिट्टी में, बीज को जर्मिनेट होने में थोड़ा समय ज़्यादा लग जाता है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो मैं बीज ले रखा हूँ इसको मैंने पानी में भिगोया नहीं है, क्योंकि मेरे पास समय है नर्सरी तैयार करने के लिए, कोई जल्दबाजी नहीं है। अगर आपके पास समय कम है तब आप इसको पानी में भिगो के इसकी नर्सरी को तैयार कर सकते हो। तो इन गिलासों में अब मैंने मिट्टी और जो खाद था, देसी खाद गोबर का मिला हुआ, इनको आपस में मिट्टी में मिला के इनको गिलास में भर लिया है। और प्रत्येक गिलास आपको एक एक या दो दो बीज को इसमें लगाना है। तो बीज लगाते समय आपको ध्यान रखना है, ये जो बीज की जो ऊपर नुकीला हिस्सा है, इसको नीचे की तरफ करके मिट्टी में लगाना है। अगर आपकी मिट्टी गीली है तो आपको क्या है कि तुरंत पानी नहीं डालना है। और इसके बाद आपको बीज लगाने के बाद आपको अगर आपकी मिट्टी गीली ज़्यादा है तो बीज उगने तक आपको इसमें पानी नहीं डालना है। और अगर आपकी मिट्टी थोड़ी सूखी है, उसमें सीलन थोड़ी कम है, तो आपको क्या करना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते रहना है। जब हमारे लौकी के बीज गिलास में लग जाते हैं या गमलों में या ग्रो बैग में लग जाते हैं तो हमारे को नमी क्या है कि थोड़ी थोड़ी बनाए रखना है। जब तक हमारा बीज उग नहीं आता है तब तक आपको एक सीमित मात्रा में नमी को बनाए रखना है। तो ये जो आप देख रहे हो, ये मैंने सूखे बीज अपने गिलास में लगाए थे और मैं इसको डेली थोड़ी थोड़ी नमी अपने पानी डाला, इसमें थोड़ा थोड़ा नमी को बरकरार रखा। मेरी नर्सरी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। आपको जितनी आवश्यकता हो उस आवश्यकता के अनुसार आप अपनी नर्सरी को तैयार कर सकते हो। तो किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर तथा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।